हेलो प्यारे बच्चो इस यूटूब चैनल में बहुत बहुत स्वाधत है आई आई टी जी दोजार चौबीस मिन्स 6 अपरल पारी फर्ष्ट में पूछा गया प्रश्ण प्रत्वी की तरज्जा को गठा कर तीन वट्टे आर तीन वट्टे चार आर कर दिया जाए तो प्रत लेजिए ओमेगा बन कोणी वेग से घूम रही है अब इसकी द्रज्जा को गठा कर कर दिया हमने कितना कर दिया यानि 3 आर वाई 4 कर दिया है अब मास तो इसका उतना ही रहेगा लेकिन इसका कोणी वेग जो है बदल जाएगा तो यहाँ पर हम जानते हैं उमेगा बरावर होता है 2πi n जा पर आवरती है बरावर 2πi बटे t पर करवनकाल है तो t बरावर हो जाएगा 2πi बटे उमेगा तो पहले केस में देखेंगे हम फर्स्ट केस में के t1 माले जे टाइम पीरिड है हमारे पास तो उमेगा 1 और यह होता है 24 गंटे जब प्रत्वी कितर जा रहे त 24 गंटे का टाइम होता है एक दिन का अब क्या करेंगे जब यह इसकी त्रज्जा बदल गई तो इसका कोणी संबेग सरच्षित रहेगा तो कोणी संबेग सरच्षण के नियम से तो देखें आईवन ओमेगा 1 बरावर आईटू ओमेगा 2 यहाँ पर आईवन अमारे पास ठोज गोली अगर हम प्रत्वी को ठोज गोला मानें तो उसका होता है जड़त आगून दो बटे 5 एम आर स्कूर दो बटे 5 एम आर स्कूर रख देंगे पहले केस में और ओमेगा 1 तो इस एम आर की जगे पर तीन आर बटे चार रख देंगी होली स्कूरीर अब देखेंगेों इंगा 2 कितना और हरा एक सब्सक्राम ने पांच हम गट गया और स्कुरों मेंगा वन बुन बराबर हो जाएगा नों आर्सकुर बटी सुले ओमेगा टू आरे स्कूर शी आरे स्कूर कट जाएगा। तो उमेगा टू आ जाएगा यहां पर क्रोस मिल्टिप्लाइ करने पर 16 वट्टी 9 उमेगा वन आप देखेंगे टाम पिरिड जब बेलो इसका कोणी बेग बदल गया तो इसका अब कितना समय होगा इसका रूटेशन का तो टी बराबर वोई 2 पाई वट्टी हम लगा देंग और टू पाई वट्टी उमेगा वन हम भी बताया था कि यह होता है हमारे पास कितना 24 गंटे तो 24 गंटा लिख देंगे मैं आपर ठीक है हो इसी आठ से काटेंगे आठ ती आचोबिस आठ दुनी सूले तो नो गुणा तीन बट्टी दू घंटा आ जाएगा इसका रूटेशन टायम और यह 27 बट्टी दू होगा तो 27 बट्टी दू होगा तो इसको लिख देंगे तीरे सई एक बट्टी दू घंटा यान ने दिया हुआ है तो इस तरह से इसका ओप्सन यह सही है आसा करता हूं आपको यह समझाया होगा वीडियो पसंद दे तो क्रिपाय लाइक जरू करें चैनल को सीरियम सब्सक्राइब भी करने वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवादा